UPES Dehradun MBA की आज मैं रियलिटी को पूरा का पूरा डीएनए टेस्ट करूंगा आपके सामने, आपको फीस बताऊंगा, आपको फैकल्टी की रियलिटी बताऊंगा, आपको placements की ऑनेस्ट रिव्यू बताऊंगा, ऑनेस्ट रियलिटी बताऊंगा कि क्या आपको UPES Dehradun में एमबीए का प्लान करना चाहिए, कितना अगर आप प्लान करते हैं, कितना एवरेज पैकेज है जहाँ पे कितने बच्चों की placements होती हैं, कितने बच्चों की placements नहीं होती हैं, पूरा कंप्लीट ये एक पूरी सीरीज होने वाली है। ये वीडियो एक मूवी के बराबर होने वाली है। आपके पास टाइम है तभी इस वीडियो को देखना, वरना इस वीडियो को बंद कर दो, आपका एक कंप्लीट वेस्ट ऑफ टाइम हो जाएगा वरना, ठीक है। अगर टाइम है तभी देख लो, नहीं तो ठीक है, क्योंकि ये कंप्लीट डिटेल वाली वीडियो है, ठीक है। तो चलो अभी मैं बिल्कुल स्टार्ट करता हूँ, कैसी इन्फॉर्मेशन बता दी है। चलो अभी मैं सबसे पहले आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सबसे पहले चार दो साल का कोर्स है जिसमें चार सेमेस्टर होंगे, ठीक है। मॉड्यूल सिस्टम होता है लेकिन सेमेस्टर वाइज आप देख लें। यहाँ पे पहले सेमेस्टर की फीस है three lakh eighty one thousand six hundred rupees, ठीक है। अगर मैं चार साल का सम करूँ तो लगभग पंद्रह लाख, पंद्रह पॉइंट सात लाख बनता है। मैं अप्रॉक्सीमेटली चल लेता हूँ because थोड़ी सी एग्जामिनेशन फीस भी है, वो डाल डूल के छोटा मोटा खर्चा डाल के सोलह लाख एमबीए की यहाँ पे ट्यूशन फीस है। स्कॉलरशिप की इन्फॉर्मेशन बाद में दूंगा, एडमिशन का अलग से एग्जाम होता है उसकी भी इन्फॉर्मेशन बाद में दूंगा, ठीक है। अब इतनी फीस है तो ये फीस worth it है नहीं है? worth it कैसे पता लगता है कि जैसे अब आप, आप किसी रियल एस्टेट या किसी लैंड या किसी शेयर में या किसी में इन्वेस्ट करते हैं, जब उसका रिटर्न अच्छा खासा निकलता है, परसेंटेज में निकल निकलता है, तो वहाँ से आपको उसकी worth it वाली चीज़ें पता लगती हैं, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ मनी। तो मनी के हिसाब से worth it है। तो पहले टोटल फीस तो बता देता हूँ मैं आपको कितनी लगेगी। सोलह लाख लगभग ट्यूशन की फ़ीस है, ठीक है। तीन लाख हॉस्टल का आप मान के चल लो, ठीक है, दो साल का। और अगर आप बाहर रूम लेके रहते हैं, जहाँ जिसे कहते हैं नंदा की चौकी, वहाँ पे आपका ना साल का, दो साल का लगभग आपका लग जाएगा लाख रुपए लग जाएगा, खाने का भी लाख लग जाएगा। आप मान के चल रहे हैं एक लाख रुपए सेव होगा अगर आप बाहर नंदा की चौकी में रहते हैं, अगर आप रूम लेके, which is like ten पंद्रह पंद्रह मिनट का ऑटो का रास्ता है, ठीक है। तो आप मोटा मोटा मान लें उन्नीस लाख अगर आप बाहर रहते हैं तो अट्ठारह लाख में आपकी एमबीए होने वाली है। अब इसके ऊपर स्कॉलरशिप कैसे लगेगी, कितनी लगेगी, वो मैं आपको पूरा डिस्काउंट करके बताने वाला हूँ। ये फिलहाल आप मान के चले मोटा मोटा आपका इतना खर्चा लगने वाला है। तो अब इतना उन्नीस लाख रुपए आप डाल रहे हो, अब placement worth it है नहीं है। अब अब मैं आपको एवरेज placement के बारे में भी ऑनेस्ट रिव्यू बता देता हूँ, ठीक है। तो फिर मैं आगे चलकर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो placements worth it है कैसे पता लगेगा? स्कूल ऑफ बिजनेस में लास्ट ईयर लगभग बहुत ही बच्चे यहाँ में ना सीट्स ही लिमिटेड है, मतलब ऐसा भीड़ भाड़ बकरियों वाला कॉलेज नहीं है कि आने दो आने दो एडमिशन, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत लिमिटेड सीट्स है। तो last year school of business में 261 स्टूडेंट्स की placement हुई थी, प्लेस हुए थे, और हाईएस्ट सीटीसी लगा था तीस लाख रुपए साल का, ठीक है। एंड एवरेज मान के चलता हूँ because बहुत सारे बच्चे ना हमेशा एवरेज के पीछे देखते हैं, वो टॉप चीज़ें कभी नहीं देखते। तो एवरेज placement साढ़े सात मतलब आठ लाख रुपए मान लो एवरेज, यहाँ पे मोटा मोटा साढ़े सात से आठ लाख एवरेज placement है, ठीक है। और देखो अगर आपको बड़ा पैसा चाहिए ना तो एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप एक्स्ट्रा मेहनत करते हो, टॉप वन परसेंट पे आने का गोल रखना चाहिए आपको, लेकिन फिर भी मैं टॉप टेन परसेंट क्या लेता हूँ, ठीक है। अगर आप मेहनती हो, अगर आपको पैसों का फील है कि आपके घर वालों का हार्ड अर्न मनी लगा है।
तो टॉप टेन परसेंट वालों के लिए अट्ठारह लाख रुपए का यहाँ पे एवरेज पैकेज यूनिवर्सिटी में इतना अच्छा ब्रांड वैल्यू है कि यहाँ पे कंपनीज आगे अठारह लाख पर ईयर का फ्रेशर को यहाँ पे प्रोवाइड कर देती है। अब इसमें एडमिशन कैसे मिलेगी वो मैं आगे चलकर बताता हूँ, लेकिन एक बार ना मैं एन I R F ranking बता देता हूँ कि मैनेजमेंट में यहाँ पे क्या रैंकिंग है। तो पूरे इंडिया में नेशनल जो भी है इसका फुल फॉर्म है, रैंकिंग 2023 की 39 रैंक आया है मैनेजमेंट में। बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन थोड़ा सा मैं फिगर्स में आगे चलता हूँ कि यहाँ पे placements के बारे में कुछ और यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तो placements अगर आप पर्टिकुलर मतलब पूरे मैनेजमेंट वाले में देखो, वो तो मैंने आपको एमबीए का बताया था, ठीक है। अगर मैनेजमेंट में अगर आप placements देखो तो लगभग 465 placement हुई थी और 2023 में 100% placement थी मैनेजमेंट में। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। और रिक्रूटर्स जो मतलब एलिजिबल थे बच्चे जिन्होंने एग्जामिनेशन दिया, इंटरव्यू निकाला, तो 100% placement होगी। मतलब जो मेहनती बच्चे हैं, ठीक है, जो अगर हॉस्टल में खाली खाली पीली खा के बस सोया होता है उसकी placement नहीं होने वाली। यहाँ पे इंडिया में आईआईटी मुंबई में भी चले जाओ तो आपकी placement नहीं होगी अगर आप हॉस्टल में सोए रहते हो, पड़े रहते हो, ठीक है। और 2022 में 2020 रिक्रूटर्स आए थे। काफ़ी बढ़िया चीज़ है कि बड़ी बड़ी मतलब बहुत ज़्यादा क्वान्टिटी में यहाँ पे कंपनीज आ रही हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे थोड़ा फैकल्टी के बारे में जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो लास्ट में आगे चलकर बताऊंगा। तो मैं आपको एडमिशन के यहाँ पे तरीके बताता हूँ, ठीक है, कैसे होगा। आपकी एडमिशन होने वाली है UP, UPS MET, UPES MET exam देकर। अब उसको अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। अगर आप यूपीएस मेट को एग्जाम को अगर आप अप्लाई करते हो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से, तो आपकी एप्लीकेशन की फॉर्म पे कूपन कोड लग जाएगा। उसका बेनिफिट क्या होने वाला है कि आपको एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए यहाँ पे आप देखोगे कि फ्री के Study Material, फ्री के Study Material, फ्री के Sample Paper, फ्री के टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियो लेक्चर आपको ना स्क्रीन पे दिए गए WhatsApp नंबर पे मिलने वाले हैं, ठीक है। अदरवाइज अगर आप डायरेक्टली हमसे वहाँ WhatsApp पे पूछोगे तो वो पेड ऑप्शन होगा, लेकिन अगर आपको फ्री में चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको UPES Dehradun का एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म का अप्लाई का लिंक है, वहीं से अप्लाई करना, ये वाला बेनिफिट मिल जाएगा। और 100 स्टूडेंट्स को ये बेनिफिट मिलने वाला। अभी वीडियो देख रहे हैं तुरंत जाके रजिस्टर्ड करो, एग्जामिनेशन फीस बाद में पे कर देना, लेकिन रजिस्टर्ड तुरंत कर दो, आपका आईडी पासवर्ड बन जाएगा, ठीक है। तो मैं आपके लिए रिजर्व कर दूंगा। तो अब ना थोड़ा scholarship का मैं आपको बता देता हूँ। ये एक scholarship का एक स्कैम आपको बताना चाहता हूँ मैं। पूरे इंडिया में सब यूनिवर्सिटी आपकी साइकोलॉजी से खेलती है अपनी डिफरेंट डिफरेंट मार्केटिंग टेक्निक से, ठीक है। अब ये क्या होता है, स्कैम्स क्या होते हैं scholarship में, ठीक है। आप मुझे एक चीज़ बताइए, डिस्काउंट वही देता है जिसको प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा होता है। आप ध्यान से सुनना, अगर आप किसी दुकान पे जाते हैं वो आपको 10 20 30 परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है, इसका मतलब उसको प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप कोई भी कंपनी की चीज़ लेने जाते हो, ठीक है, आप मान के चल लो आप घर की कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, ठीक है, और आप ना वेक्टर्स की या सुप्रीम कंपनी की पाइप्स लेते हो, ठीक है, और इनमें अगर आप जाओगे दुकानदार के पास, आप बोलोगे भैया बारह सौ रुपये की पाइप है, आप मुझे ग्यारह सौ की दे दो, वो एक पैसे का आपको डिस्काउंट नहीं करेगा, because उसमें प्रॉफिट मार्जिन बहुत कम है। मतलब काफ़ी बढ़िया चीज़ है, worth it चीज़ है, ठीक है। और जिस कॉलेज में दस बीस तीस चालीस पचास परसेंट का डिस्काउंट बोल रही है, ज़्यादा डिस्काउंट देंगे, तो वो ना आपकी साइकोलॉजी के साथ खेल रही है। और आप अगर आप एग्जाम दे भी दोगे, एग्जाम निकल जाएगा और डिस्काउंट भी आ जाएगा, फिर आपको लगेगा कि यार यहाँ पे तो एडमिशन लेना है क्योंकि बहुत अच्छी scholarship मिल गई है, बट वो ना एक मार्केटिंग तरीके से आपके साथ खेला जा रहा है। तो इस यूनिवर्सिटी में ऐसा नहीं है। यूनिवर्सिटी में बस एक सिंपल क्राइटेरिया एक ही रखा है, अगर आपकी ग्रेजुएशन में लगभग seventy seven point five C G P या सेवेंटी फाइव परसेंटेज से मिनिमम इतना ऊपर है तो आपको twenty percent flat, twenty percent flat tuition fee का वेवियर ऑफ मिल जाएगा, इतना डिस्काउंट मिल जाएगा फीस में फर्स्ट ईयर के लिए, ठीक है। और वो ये भी हंड्रेड I think अगर आप देखो, अगर आप अभी वीडियो देख रहे हो तो पहले हंड्रेड बच्चों को, मतलब जो भी हंड्रेड बच्चों को यहाँ पे ये बेनिफिट मिलने वाले हैं, ठीक है। और अगर आप भी बीस परसेंट तक डिस्काउंट चाहते हो, डिस्क्रिप्शन में तुरंत लिंक है, तुरंत जाके रजिस्टर करें, बाद में मिस मत करना है बीस परसेंट के डिस्काउंट को। बीस परसेंट लगभग कितना हो जाएगा, दो चार लाख रुपए, मतलब ये वीडियो से आपका दो चार लाख रुपए सेव होने वाला है, ठीक है। अब मैं आपको फैकल्टी के बारे में दो तीन एक इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, ज़रूर इस वीडियो को देखना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूपीएस फैकल्टी एक बार यहाँ पे गूगल पे सर्च कर लेता हूँ, एक मिनट यार, एक मिनट, ठीक है। यहाँ पे आप जब फैकल्टी के बारे में यहाँ पे ओपन करोगे, मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि यहाँ जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, वो मैं लास्ट में बताऊंगा आपको, ठीक है। तो आप देखोगे कि यहाँ पे ना जैसे स्कूल ऑफ मैनेजमेंट देख रहा हूँ मैं, स्कूल ऑफ बिजनेस, आप यहाँ पे देखोगे कि यूनिवर्सिटी, कोई भी यूनिवर्सिटी एडमिशन लेने से पहले फैकल्टी के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं देती। ये यूनिवर्सिटी एडमिशन लेने से पहले ही आपको यूनिवर्सिटी के बारे में इन्फॉर्मेशन दे रही है, और सॉरी फैकल्टी के बारे में इन्फॉर्मेशन दे रही है। आप यहाँ पे फैकल्टी का बायोडाटा निकाल सकते हो, आपको पता लग जाएगा कौन सा फैकल्टी कैसा पढ़ाता है। जैसे ये हमारे फैकल्टी हैं, ठीक है, आ, इनके बारे में थोड़ा सा अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहो तो उन्होंने बीटेक एनआईटी से किया था, एमबीए इन्होंने यहाँ से किया, पीजी इन्होंने यहाँ से किया, और इस तरह का इन्होंने काम यहाँ से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से इन्होंने प्रोग्राम किया है international relations and public policy में। तो यहाँ पे ऑनर्स देखोगे, टेडेक्स फेलो, अशोका, ये जो भी इनकी अचीवमेंट्स हैं, रिसर्च हैं, ये सारी चीज़ें ना हर फैकल्टी का यहाँ पे बायोडेटा बना है। तो आपको इस हिसाब से पता लग जाएगा कि यूनिवर्सिटी मतलब फैकल्टी का क्या लेवल है। आप देख सकते हैं, ये देखो इन फैकल्टीज़ ने इनकी ये चीज़ें हैं, इन्होंने ये किया है, एकेडमिक पोजीशन ये है, एडमिनिस्ट्रेटिव ये है, नंबर ऑफ पेपर इतने पब्लिश हैं, कॉन्फ्रेंस इतनी की है, ठीक है। और ये सारा डेटा पूरा चिट्ठा इनका हर फैकल्टी का बता दिया जाएगा। पूरे इंडिया में कोई भी यूनिवर्सिटी यहाँ पे अपने फैकल्टी के बारे में तभी बताती है जब उसके फैकल्टी टॉप नॉच लेवल के हों, ठीक है। अब एक मान के चलो दुकान है, दुकान दुकान मानते हो, दुकान के बाहर कौन सी चीज़ें लगी होती हैं, जो चीज़ें सबसे अट्रैक्टिव है। अब मैं बताता हूँ, इस यूनिवर्सिटी में पहले बता रहे हैं आपको फैकल्टी के बारे में क्योंकि इनके फैकल्टी अच्छे हैं, ठीक है, एक बात। और दूसरी बात, अब ये worth it है नहीं था उसके बारे में एक बार फिर से मैं आपको वो पीडीएफ ओपन करके बताता हूँ, ठीक है। एक बार पीडीएफ देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा। एक सेकेंड, ये देखो यहाँ पे आप जब देखोगे कि आपने यहाँ पे 19 लाख रुपए डाला है, ठीक है, 19 में इन्वेस्टमेंट, एक तरह का इन्वेस्टमेंट मान लो आपने 19 लाख रुपए डाला है। आप लेट सपोज एवरेज बच्चे हो, ठीक है, आप सोचते हो कि मेरी एवरेज placement हो जाएगी, तो 8 लाख की अगर आपकी एवरेज placement होती है तो आप करीब करीब आप मान के चल लो।
मतलब तीन साल में, मतलब देखो खाना पीना तो यार अगर आप नहीं भी आपकी जॉब लगती है, खाना पीना तो आपने फिर भी है, ठीक है, उन सभी एक्सपेंसेस को इग्नोर मारो, मैं और टोटल बता रहा हूँ उससे पैसा कितना निकला, बाकी आप उसका एक्सपेंस करो वो आपकी मर्जी है। लगभग ढाई साल में अगर आप एवरेज placement यहाँ पर निकालते हो, ढाई साल में आपका पैसा पूरा रिटर्न होने वाला। ढाई साल छोड़ो, तीन साल लगाओ, क्योंकि वो जो उन्नीस लाख है उस पर इंटरेस्ट भी तो पड़ेगा, ये सात परसेंट का ब्याज एफ डी का, तो तीन साल में आपका पैसा रिकवर होने वाला है, ठीक है। उसके बाद जितना कमाओगे सूखा प्रॉफिट आपका, ठीक है। और इस यूनिवर्सिटी में ये झोल आपके साथ मार्केटिंग नहीं खेली जा रही कि आपको सही स्कॉलरशिप मिलेगी, एग्जाम दे दो, इतना स्कॉलरशिप इतना, इन्होंने स्टेट एक ही क्राइटेरिया रखा है, सेवेंटी फाइव परसेंट लाओ, उसके बाद एग्जाम दे दो। एक बिना एग्जाम के यहाँ पे एडमिशन नहीं होगी। एग्जाम देने के लिए एडमिशन कहाँ से लेना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है अप्लाई का, अप्लाई नाउ, वहाँ से अप्लाई करके रजिस्टर्ड कर दो, फॉर्म भर दो। अब यहाँ पे worth it है, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ डेटा, मैं यहाँ पे ये नहीं बता रहा worth it है नहीं है, आपको खुद जज करना है। मैं आपको बता रहा हूँ एवरेज placement यहाँ पे निकालते हो तो तीन साल में, ढाई तीन साल में आपका पैसा रिकवर है। अगर आप ज़्यादा मेहनत करते हो, टॉप मेहनत करते हो, अगर आप टॉप टेन परसेंट वाली placement निकालते हो तो आपका एक साल में पैसा रिकवर है। कमाल की बात है। एफडी में देखो दस साल, दस से बारह साल लगते हैं आपको पैसा डबल करने में, ठीक है, पैसा उतना निकालने में। तो यहाँ पे अगर आप टॉप टेन परसेंट में अगर आप मेहनत करते हो तो आपका एक साल में पैसा रिकवर होगा। और UPES Dehradun की एक खास बात बताता हूँ, यहाँ पे ना भीड़ चाल वाला एरिया नहीं, बहुत ही लिमिटेड सीट्स हैं, ठीक है, और बहुत ही लिमिटेड सीट्स हैं और कंपनीज आती हैं और कंपनीज यहाँ की क्वालिटी चेक करती हैं, तभी इस कॉलेज की N I R F ranking बहुत अच्छी है। फैकल्टीज की सैलरी भी दो से तीन लाख रुपए है, मतलब बहुत स्किल वाले यहाँ पे आपको फैकल्टी मिलेंगे, असिस्टेंट प्रोफेसर। अब आपको डिसाइड करना है placement के फैक्टर के बेसिस पे यहाँ पे आपको एडमिशन लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। मैं आपको बताऊँ, अगर आप टॉप टेन परसेंट वाली मेहनत करते हो, ठीक है, अगर आप रेडी हो, ठीक है, अगर आप देखो मेहनत करने वाले हो, तो मैं तो बोलता ज़रूर गारंटी आपको लेना चाहिए। अगर आप कहते हो कि यार मैंने तो बस हॉस्टल में जाना है, मैं वहाँ का वेदर देखने जा रहा हूँ, मैं सोया पड़ा रहूँगा वहाँ हॉस्टल में, बस लड़कीबाजी करूँगा, तो फिर यार घर पे बैठो तुम चुप करके, तुम एम बी ए के काबिल नहीं हो, ठीक है। तो देखो अगर आप मेहनत करते हो तो हो जाएगा, टेंशन नहीं लेनी, ठीक है, सागर भाई ने बोला है। तो बाकी इस हिसाब से आप देखोगे यहाँ पे कंपनीज काफ़ी नेशनल और इंटरनेशनल कंपनीज आ रही हैं। ये जो जितनी कंपनीज आती हैं यहाँ पे सबके आपने नाम सुने होंगे, मतलब कि बहुत ही रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी है, रेप्यूटेशन काफ़ी अच्छी है इसकी इंटरनेशनल एंड नेशनल मार्केट में। और सबसे बड़ी बात, इस कॉलेज का ना एक्सपोजर, इस कॉलेज का कैंपस, ये इतना मैटर नहीं करेगा। कैंपस आपने घर पे तो लेके जाना नहीं है, सीधी सी बात है, आपने लेना है placement, पैसा लेके जाना है। तो placement का मैंने आपको बता दिया। अब एक और बात मेरी मम्मी कहती है कि देखो यार, अगर आप दस लाख कमा रहे हो, पंद्रह लाख कमा रहे हो, ठीक है, अगर देखो लाइफ में ना क्या है कि आपको सबसे पहले जो अपनी हैबिट्स हैं, जो अपने तौर तरीके हैं, अपनी लाइफ है, उसको आपने बेटर करना है, ठीक है। तो देखो आपका ना फ्रेंड सर्कल हमेशा मैटर करेगा। तो UPES Dehradun एक बहुत ही, जहाँ पे ड्रग्स कल्चर नहीं है बिल्कुल भी, बहुत ही पहाड़ी एरिया है, बहुत ही प्यारे प्यारे लोग हैं, तो वहाँ का जहाँ वहाँ का जो इन्वायरमेंट है ना बहुत बढ़िया है, ठीक है। वहाँ पे बहुत सेफ इन्वायरमेंट है, बहुत ही प्यारा इन्वायरमेंट है, वेदर भी अच्छा है और लोग भी बहुत प्यारे हैं। तो उस हिसाब से मैं हमेशा आपको रिकमेंड करूँगा कि ऐसी यूनिवर्सिटी पर्सनली पहाड़ी एरिया में मुझे ज़्यादा पसंद करती है, इतनी बढ़िया यूनिवर्सिटी।
बाकी मैंने आपको फैक्टर्स बता दिए, ठीक है। कोई भी क्वेरी एग्जाम को लेकर मेरे को स्क्रीन में दिए गए WhatsApp नंबर पे आप मेरे से पूछ लो। ऑलरेडी दस हज़ार से ज़्यादा बच्चों को मैंने अभी तक रिप्लाई किया है पर्सनली, ठीक है, बिना कोई भी चार्ज लिए हुए। तो अगर आप भी मेरे से फ्री का कंसल्टेशन चाहते हैं, WhatsApp पे मेरे से बात कर लें। कोई भी क्वेरी एग्जाम को लेकर कैसे अप्लाई करना है, ठीक है, अगर आपको नहीं समझ आ रहा है अप्लाई करने का, मैं ही करके दे दूंगा कॉल करके, ठीक है। बस ये था वीडियो में, बाकी आप खुद समझदार हो, मैंने आपको डेटा बता दिया। अप्लाई करना तो फटाफट जाके अप्लाई कर लो, क्योंकि फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स को ही ये मिलने वाला जो सेवन पॉइंट फाइव सी जी पी वाला बीस परसेंट scholarship का क्राइटेरिया था, ठीक है। बस थैंक यू सो मच, हो गई है मेरी वीडियो। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।